भारतीय इतिहास को खंगालें तो आपको कई रोचक चीजें मिलेंगी जो आपके अंदर के रोमांच को और बढ़ा देंगी। राजा महाराजाओं की कहानियों से लेकर कई अनसुने रहस्यों की परतें भारतीय इतिहास में दबी हुई हैं। और जब बात ऐतिहासिक किलों की होती है तो यह रोमांच और भी ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि देश भर में ऐसे कई किले हैं जिनके अंदर हमारे इतिहास के कई रहस्य दबे पड़े हैं। यह कहानियां आज भी इन किलों तक दुनिया भर के लोगों को खींच कर ले आती है। आज हम आपको मध्य भारत में स्थित एक ऐसे किले के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके आगे अकबर तक को हार माननी पड़ी थी। वहीं इसका रहस्यमय इतिहास महाभारत काल से भी जुड़ा हुआ है। यह है असीरगढ़ का रहस्यमय किला, जिसने भारत के हर काल को बड़े करीब से देखा है। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर से 20 किलोमीटर की दूरी पर सतपुड़ा की पहाड़ियों पर असीरगढ़ का किला स्थित है। इस जगह पर ही नर्मदा और ताप्ती नदी का संगम है। ऐसे में यह जगह दक्कन के पठार की ओर जाने का मुख्य मार्ग है। मुगल काल में यह जगह दक्कन की चाबी मानी जाती थी, लेकिन इस चाबी को पाना इतना आसान नहीं था। जिस किसी ने भी इस किले को ताकत से जीतने की कोशिश की वह नाकाम ही रहा। यह किला तीन भागों में बटा हुआ है। ऊपरी हिस्से को असीरगढ़, बीच के हिस्से को कमरगढ़ और निचले हिस्से को मलयगढ़ के नाम से जाना जाता है। इस किले का निर्माण कब हुआ इसके बारे में आज तक कोई सटीक अंदाजा नहीं लगा पाया, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि यह किला महाभारत काल में बनवाया गया था। यही नहीं, इस किले का रहस्य महाभारत के एक ऐसे योद्धा से जुड़ा हुआ है जो न सिर्फ अजय था बल्कि अमर भी था। काल दर काल इस किले पर कई राजाओं ने राज किया। 13वीं शताब्दी में आदिल शाह फारूकी ने असीरगढ़ किले और बुरहानपुर को अपनी राजधानी बनाया, लेकिन बाद में आदिल शाह की मुगल सल्तनत के साथ अनबन हो गई और उसने मुगल सल्तनत को टैक्स देने से मना कर दिया, जिस वजह से मुगल बादशाह अकबर ने किले पर आक्रमण कर दिया। आदिल शाह ने किले की रक्षा के लिए ऐसा बंदोबस्त किया था कि अगले 10 सालों तक वहां के लोग इस किले में आराम से रह सकते थे। अकबर 6 महीने तक कोशिश करता रहा, लेकिन फिर भी इस किले को जीत नहीं सका। सन 1857 में इसी किले की जेल में 3 क्रांतिकारियों दूर सिंह, पहाड़ा सिंह और मनोज सिंह को बंदी बनाकर रखा गया, जिन्हें बाद में फांसी की सजा दी गई। हाल ही में हुई खुदाई के दौरान इस किले के नीचे एक जेल, रानी का महल और कई गुप्त तहखाने भी मिले। 60 एकड़ में फैले हुए इस किले में 5 तालाब हैं और गंगा व यमुना नाम से 2 कुंड भी हैं जो साल भर पानी से भरे रहते हैं। इस किले में गुप्तेश्वर महादेव का एक प्राचीन शिव मंदिर है जो महाभारत काल का बना हुआ है। लेकिन इस किले का वह रहस्य जो सबसे ज्यादा रोमांचित करता है और लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है, वह रहस्य महाभारत काल के अजय योद्धा ashwathama से जुड़ा हुआ है। ashwathama को गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र और कौरवों के परम मित्र के रूप में जाना जाता है। जन्म से ही ashwathama के माथे पर एक अमूल्य मणि लगी हुई थी जो उसकी देव, दैत्य, दानव, शस्त्र, नाग आदि से रक्षा करती थी। महाभारत के युद्ध के दौरान भगवान श्री कृष्ण ने ashwathama के माथे में लगी मणि को निकाल लिया था और श्राप दिया था कि वह इस सृष्टि के अंत तक दुनिया में भटकता रहेगा और उसके माथे का घाव कभी नहीं भरेगा। कहते हैं ashwathama आज भी जीवित है और पिछले 5000 सालों से वह असीरगढ़ किले के इस गुप्तेश्वर महादेव मंदिर में पूजा करने के लिए आता है। यहाँ पर हर सुबह भगवान शिव को फूल चढ़े हुए मिलते हैं, जो इस बात का संकेत देते हैं कि ashwathama इस मंदिर में आज भी आता है। सन 1857 के बाद इस किले को अंग्रेजों ने अपने कब्जे में ले लिया था। इतिहास इस बात का साक्षी रहा है कि अंग्रेजों ने यहाँ से पूरे मालवा प्रांत, दक्षिण भारत और महाराष्ट्र जैसे राज्यों पर राज किया। 1906 में अंग्रेजों ने इसे खाली कर दिया और तब से इस पर किसी का अधिकार नहीं रहा। आज भी यह भारत के मुख्य किलों में गिना जाता है। देश भर के अलावा विदेशों से भी बहुत से टूरिस्ट इसे देखने के लिए और इसके इतिहास से रूबरू होने के लिए आते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। हम फिर हाजिर होंगे एक और दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे सेफ। नमस्कार।